सर्जिकल स्ट्राइक के बाद से बॉकलाए आतंक की लगातार भारत्य सीवा में गुस पैट की कोशिश में लगे हैं और आज भी जम्मू कश्मीर के हंद्वाडा में सेना के शिविर पर कुछ आतंक वादियों ने हमला कर दिया इसके बाद सुरक्षा बलो ने भी जवाबी कारवाई की जिसमें तीन आतंक वादी मार गिराए बदाय जा रहा है कि आतंक वादियों ने सुभा करीब पांच बजे को पुवाडा जिले के लंगेट में सेने शिविर पर गोला बारी शुरू की जिसके बाद भारते जवानों ने भी कारवाई की एक अधिकारी ने बताया है कि दोनों ओर से करीब 15-20 मिनट दक गोली बारी हुई इस हमले में सेना की दो जवान भी गायल हुए हैं यह हमला तब किया गया जब सैनेबल तलाशी अभ्यान चला रहे थे फिलाल सेना का सर्च ऑपरेशन जारी है तलाशी अभ्यान के दोरान सेना ने भारी मात्रा में हतियार भी बरामत किये हैं यानि कि साफ है कि आतंकी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराग में थे लेकिन सेना ने इनकी कोशिशों को नाकाम कर दिया वहीं दूसरी तरफ सर्चिकल स्ट्राइक को लेकर पाकिस्तान का चूट बेनकाब हो गया है अभी तक पाकिस्तान ये कहता आया है कि भारत ने P.O.K. में घुसकर कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं किया लेकिन समाचार चानल CNN News 18 ने बुधवार को पाकिस्तान के एक वरिष्ट पुलिस अधिकारी के हवाले से एक खुलासा किया है कि P.O.K. मे मीरपूर के S.P. ने माना है कि सर्जिकल स्ट्राइक भी हुई थी और 12 लोग मारे भी गए थे जिनमें पाकिस्तान के 5 फौजी भी शामिल थे इसे पहले कंग्रेजी अकबार ने भी इस बात का खुलासा किया था तो पाकिस्तान अपनी हरकतों से बास नहीं आ रहा है कभी सीस्वायर का उलंगन किया जाता है तो कभी आतंकी वारदात को अंजाम देने की कोशिश की जाती है लेकिन हर बार उन्हें मुह तोड जवाब मिलता है देखते ने ये टीपी लाइव